Hey what's up guys, welcome back to the channel. मेरा नाम आकाश, आप देख रहे हैं Akash Singh यूट्यूब चैनल। और आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कैसे किसी भी एक Ecommerce Website पे upi payment gateway add करेंगे। तो इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे किस तरीके से आप किसी भी Ecommerce Website पे upi payment gateway add कर सकते हैं और आपकी जो पेमेंट हो इंस्टेंटली आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट होगी। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप सक्सेसफुली किसी भी Ecommerce Website के ऊपर एक upi payment gateway लगा सकते हैं और उस payment gateway में ना आपको कोई चार्जेस एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे कि आपको पेमेंट रिसीव करने के लिए कुछ परसेंट चार्जेस जो गेटवे को देने पड़ते हैं, ऐसा कुछ नहीं होगा। जो भी पेमेंट आपका कस्टमर्स यहाँ पे पे करेंगे वो डायरेक्टली इंस्टेंटली आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगी। तो स्टेप बाय स्टेप आपको ये पूरा tutorial देखने को यहाँ पे मिलेगा। सो अगर आपको भी अपनी या अपने क्लाइंट की वेबसाइट पे upi payment gateway add करना है तो आपको सिर्फ इस वीडियो tutorial को कंप्लीट देखना है, उसके बाद आप इजीली ये प्रोसेस कर पाएंगे।
तो गाइज़ हमने हमारी लास्ट वीडियो में देखा था हम कैसे एक Ecommerce Website यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। सो अगर अभी तक आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आप जाके पहले वो वीडियो देखिए और अपनी एक Ecommerce Website आप स्टार्ट करें। उसके बाद जो बात आती है वो तो ये पेमेंट एक्सेप्ट करने की, आपकी Ecommerce Website पे आप ऑनलाइन पेमेंट एक्सेप्ट करते हो तो उसके काफ़ी सारे वेज होते हैं, क्रेडिट कार्ड, पेपल वगैरह या फिर नेट बैंकिंग वगैरह से आप पेमेंट एक्सेप्ट कर सकते हैं। साथ ही एक ऑप्शन और आता है यूपीआई से पेमेंट एक्सेप्ट करने का, तो वो आप अपने Ecommerce Website पे कैसे लगाएंगे। सो करंटली अगर हमारी जो वेबसाइट हमने लास्ट वीडियो में क्रिएट की थी इसका कोई भी प्रोडक्ट हम यहाँ पे परचेज़ करने का ट्राई करते हैं, सो अगर अभी हमने एक जो प्रोडक्ट ये ऐड किया है इसको प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप जो payment gateway आपको देखने को मिलेंगे वो सिर्फ कैश और क्रेडिट कार्ड है, जो कि हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि कैसे इनको ऐड कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इसी वेबसाइट के ऊपर सिंपल जो पेमेंट मेथड यूज़ करने वाले वो है यूपीआई। सो इस वेबसाइट पे या फिर आप किसी भी अपनी Ecommerce Website पे सिंपल दो स्टेप में upi payment gateway add कर सकते हैं। पहला जो स्टेप है वो है हमारी वेबसाइट पे एक payment gateway upi payment gateway install करना। तो उसके लिए सिंपल आपको अपने वर्डप्रेस डैशबोर्ड पे लॉगिन करना है, प्लगइन सेक्शन में जाना है, then add new पे क्लिक करना है। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार में सर्च करना है यूपीआई। जैसे आप यूपीआई सर्च करेंगे आपको कुछ ये वाला जो प्लगइन दिख रहा है जिस पे 8000 प्लस एक्टिव इंस्टॉलेशन है, इसको अपनी वेबसाइट पे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद सिंपल आपको इसे एक्टिवेट करना है। एक्टिवेट करने के लिए सिंपल एक्टिवेट बटन पे क्लिक करें, उसके बाद आपका जो प्लगइन है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा। सो अब हमारी जो सेकंड स्टेप है वो है इस प्लगइन को कॉन्फ़िगर करना, मतलब कि इसको सेटअप करेंगे हमारा जो बैंक अकाउंट वगैरह है वो इसमें ऐड करने के लिए। उसके लिए आपको सिंपल woocommerce पे जाना है, woocommerce में सेटिंग्स ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। जैसे हम सेटिंग्स ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको पेमेंट्स का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस सेक्शन पे हमें क्लिक करना है। देन आपको देखना है कि यूपीआई क्यूआर कोड जो कि हमने प्लगइन ऐड किया था उसका ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। उसके सामने मैनेज बटन पे हमें क्लिक करना है। मैनेज बटन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो भी सेटअप है इस प्लगइन का वो देखने को मिल जाएगा, जिसमें सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है एनेबल डिसेबल करने का, कि आप ये पेमेंट मेथड एनेबल करना चाहते हैं यानी, तो ऑब्वियसली हम इसे एनेबल करेंगे तभी पेमेंट एक्सेप्ट कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे एक टाइटल आपको देखने को मिल रहा है। टाइटल क्या होता है, जैसे कि अगर आप इस पेज पे अभी देखेंगे तो यहाँ पे payment gateway के जो टाइटल है वो cash on delivery, credit card, Stripe, तो इस जगह पे टाइटल शो होता है। तो आप जो भी टाइटल वहाँ पे शो करवाना चाहते हैं वो यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद कुछ मैसेजेस वगैरह हैं, जब भी आपका पेमेंट जो यूज़र है वो पेमेंट करेगा तो उसको क्या शो होगा वो सब यहाँ पे है। उसके बाद आपको यहाँ पे आपका जो स्टोर का नाम है वो यहाँ पे डालना है। देन आपकी यूपीआई आईडी डालनी, यहाँ पे वही यूपीआई आईडी डालनी है जिस पे आपको पेमेंट एक्सेप्ट करनी है। सो आपकी यूपीआई आईडी यहाँ पे डालने के बाद कुछ और जो भी बटन होगा पे करने के लिए उसके बटन पे आपको क्या शो करना है, स्कैन एंड पे करना है, पे नाउ करना है, जो भी आप करना चाहते हो वो यहाँ पे कर सकते हैं। देन जितनी भी ये सेटिंग है ये आपको एज इट इज़ रहनी है। सेव चेंजेस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव चेंजेस पे क्लिक करेंगे आपका जो यूपीआई का payment gateway है वो आपकी वेबसाइट पे अनेबल हो जाएगा। सो अब अगर कोई भी यूज़र है वो पेमेंट करता है तो वो कैसे करेगा, सो वो हम देखते हैं। हमारी जो वेबसाइट हम उसको एक अलग ब्राउज़र में यहाँ पे ओपन करते हैं। जैसे कि हमारी जो वेबसाइट का एड्रेस है वो e com dot Akash Singh dot co है। सो हम सिंपल इसको यहाँ से इस वाली वेबसाइट पे आ जाते हैं। हमारा कोई भी एक प्रोडक्ट यहाँ पे लेते हैं, जैसे कि ये वाला जो प्रोडक्ट है ये हमें लेना है। इसको सिंपल ऐड टू कार्ट करना है। ऐड टू कार्ट करने के बाद अगर आप जैसे प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन आपकी जो यहाँ पे फिल करनी है वो फिल करने के बाद आपको सिंपल पेमेंट मेथड में pay with UPI QR code आपका यूज़र इसको सेलेक्ट करेगा। देन प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेगा। जैसे प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करते हैं यहाँ पे क्यूआर कोड शो होगा, साथ में आपकी यूपीआई आईडी शो होगी। तो यूज़र को करना क्या होगा, अपने मोबाइल में जो भी वो ऐप यूज़ करता है पेमेंट के लिए यूपीआई ऐप, उसको ओपन करना है और उस ऐप के थ्रू यहाँ पे वो सक्सेसफुली पेमेंट कर सकता है। सो गाइज़ ये वीडियो था आपके Ecommerce Website पे UPI payment gateway method add करने का। आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कर दे ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहे। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।